हाय गाइस आज की वीडियो में वापस से करंट एनर्जी एंड इंस्टेंट जो universe का रिमाइंडर है, उसके बारे में बात करेंगे। universe इस वक्त आपको कौन सा मैसेज दे रहा है, आज का जो डिवाइन गाइडेंस है, उसके ऊपर आपको ध्यान देना है। जितने भी लोग ये रीडिंग देख रहे हैं जस्ट आपको अपनी करंट एनर्जी के ऊपर फोकस करना है। थोड़ी देर के लिए डीप ब्रीथिंग कर सकते हो। जो भी क्वेश्चन आपने पूछा है universe से, आज आपको उसका आंसर मिलेगा। सो लेट्स सी क्या डिवाइन मैसेज मिल रहा है आज आपको आपकी लाइफ के बारे में, मैनिफेस्टेशंस के बारे में, ठीक है। पहला कार्ड यहाँ पे आया है five of fire. Conflicts with others caused by opposing opinions. Walk away from drama unless the situation is really worth your time. Then stand up for yourself. Very ambitious people. So guys, clearly इस वक्त जो आपकी लाइफ है, जो सिचुएशन है ना, आपको बहुत ज़्यादा you know argument में पड़ने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। उससे आपके लाइफ में कॉन्फ्लिक्ट्स बढ़ेंगे, रिलेशनशिप अफेक्ट होगी। तो ये चीज़ में आपको you know थोड़ा stay away for you know drama, यहाँ पे क्लियर लिखा है। तो ड्रामा जितना हो रहा है ना लाइफ में, जितना दूर रहेंगे ना आपका माइंड उतना ही शांत रहेगा। तो जितना पॉसिबल हो ना इन सारी चीज़ों से दूर रहिए, किसी के साथ ज़्यादा उलझना, आर्ग्यूमेंट्स आना, ये सबको थोड़ा अवॉइड करना, ठीक है। एंड uh, आपको खुद के लिए स्टैंड लेना है यहाँ पे, ठीक है गाइस। जहाँ तक uh, ये रीडिंग जो इंडिकेशन मिल रहा है ना, कहीं ना कहीं आप अपने आप को वो स्टैंड नहीं ले पा रहे आप खुद के लिए, तो खुद के लिए स्टैंड लो, ठीक है। अपने एम्बिशन, एम्बिशन के ऊपर ध्यान दो, फोकस करो, ठीक है। And just you know ignore करो जितने भी कॉन्फ्लिक्ट्स, लड़ाइयाँ हो रही हैं, जो भी ऐसी चीज़ें हो रही हैं ना जिससे आपका मेंटल पीस you know ख़त्म हो रहा है, उनको आप अवॉइड करो, ठीक है। चलिए दूसरा कार्ड यहाँ पे आया है release. Endings that lead to new beginnings, the need to release situations और people that hold you back, spiritual transformation. वाह, this is amazing. देखिए गाइस, यहाँ पे आपकी लाइफ में ना कोई ना कोई चैप्टर कभी ना कभी you know ख़त्म होगा और कभी ना कभी एक न्यू बिगनिंग भी होगी, ठीक है। उसी चीज़ की भी न्यू बिगनिंग होगी, ठीक है। तो there is no a real end, क्योंकि कुछ ना कुछ न्यू शुरुआत, न्यू बिगनिंग होती रहती है लाइफ में, ठीक है। सो आपको इस वक्त ऐसे लोग और ऐसे सिचुएशन जो आपको you know past में या आपको किसी चीज़ में स्टक करके रखे हैं ना, उसको आपको रिलीज़ कर देना है। जो ऐसे लोग हैं जो भी आपको आगे बढ़ने से रोक रहे हैं, या ऐसी सिचुएशन या ऐसी चीज़ें हैं जो आपको you know move forward, हम हमेशा बोलते हैं ना कि just keep going, move forward, तो वो चीज़ बहुत ज़रूरी है लाइफ में। तो जो भी ऐसी चीज़ या ऐसी सिचुएशन है ना, जस्ट उसको लेट गो कर दो एंड आगे बढ़ो, ठीक है। यहाँ पे आपका स्पिरिचुअल ट्रांसफॉर्मेशन होने का भी बहुत बड़ा चांस है, तो this is very very good news, ठीक है। तो ये चीज़ आपको करनी है, just let go of the past and people जो आपको you know stuck करके रखे हैं, उसको आप छोड़ दीजिए, रिलीज़ कर दीजिए, ठीक है। तो बस यही थी आज की रीडिंग। I hope आपको ये रीडिंग भी अच्छी लगी होगी, ये रिमाइंडर आपको बहुत काम आएगा। सो तब तक के लिए stay happy, stay blessed and good vibes to all.